गोल्ड का ये मूवमेंट ऐसा बहुत रेयर देखने मिलता है, लेकिन जब ऐसा मिलता है तो क्या छोड़ना चाहिए? बिल्कुल नहीं। वॉल्यूम्स या तो टॉप में बहुत ज़्यादा बनते हैं या बॉटम में बहुत ज़्यादा बनते हैं फॉल के टाइम पे। ध्यान रखिएगा, ये टाइम प्रॉफिट्स बुक करने का है। और अब देखा जाए तो करीब करीब हर एक को टेक्निकल्स का कुछ ना कुछ ज्ञान हो गया विथ वॉल्यूम एंड ब्रेकआउट्स, और इसीलिए मैंने इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई और एडवांस भी बनाया है। ब्रेकआउट ट्रेड्स में फेक breakout से बचने के लिए क्या हम इस नए तरीके से स्टडी कर सकते हैं? मैं हूं jyoti budhia। मेरे पास जो रिक्वेस्ट आती है या डिमांड आती है उनके ऊपर मैं वीडियोस बनाती हूँ। स्ट्रैटेजीज ऐसा है कि आप किसी भी एक को मास्टरी कर लो और उसी में डीपर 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 जाते जाओ तो उससे अच्छी तो कोई बात हो ही नहीं सकती। लेकिन एक ही चीज को सब लोग मास्टरी नहीं कर सकते। सबकी अपनी अपनी trading टेम्परामेंट है, मार्केट को देखने का नजरिया है। और दूसरी बात ये कि एक ही स्ट्रैटेजी हर मार्केट scenario में काम नहीं करती और कोई भी एक स्ट्रैटेजी फुल प्रूफ नहीं होती। मार्केट scenario पे भी हम स्ट्रैटेजी चेंज करते हैं और प्रैक्टिस ही हमको परफेक्शन की तरफ लेके जाता है। फ्रेंड्स, ऐसा है कि मैं ऑलमोस्ट 1990 से टेक्निकल्स यूज कर रही हूँ और 2001 से ऑप्शंस, और ये देखा है मैंने हर मार्केट scenario में अलग-अलग चीजें काम आती है। तो हम एक ही स्ट्रैटेजी पे स्ट्रिक्ट होकर चले तो उतना मज़ा नहीं आता है। और हो सकता है किसी को ट्रेंड लाइंस में मज़ा आए, किसी को आरएसआई में मज़ा आए, किसी को एमएसीडी में मज़ा आता है, वैसे ही किसी को ऑप्शन बाइंग में मज़ा आता है, किसी को ऑप्शन राइटिंग में मज़ा आता है। सबकी अपनी अपनी स्टाइल है। मुझे इतने साल हो गए तो मुझे करीब करीब सारे स्टाइल्स की प्रैक्टिस हो गई है और सिखाते सिखाते तो हो ही जाती है। और डेफिनेटली इनसे जब trade निकलता है तो मैं ये नहीं कहती हूँ कि मेरा स्ट्राइक रेट 100% है। मेरा strike rate is approximately average 60-65% का मेरा स्ट्राइक रेट है। 10 में से 6 trade 7 trade सही पड़ गए तो बहुत बड़ी बात है, बाकी के लिए स्टॉप लॉस है। स्टॉप लॉस मेरे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। बिना स्टॉप लॉस के मैं trade नहीं करती और मैं हमेशा हर वीडियो में एक ही बात कहती हूँ कि किसी को भी बिना स्टॉप लॉस के trade नहीं करना चाहिए। हाँ, वो कर सकते हैं बिना स्टॉप लॉस के trade जिनको अपनी trading पे स्टॉप लगाना हो। मुझे नहीं लगाना तो मैं स्टॉप लॉस लगाती हूँ और तभी आज तक हूँ। बस यही एक बहुत बड़ी बात है कि लंबे समय तक टिकना, और वो भी थर्ड जनरेशन के साथ में। क्या आपको लगता है कि आज से 20-25 साल पहले ट्रेनिंग का कोई ऐसा चलता था? अगर चलता होता तो मैं भी बहुत अच्छी ट्रेनिंग ले चुकी होती, और वो चीज़ की कमी मुझे बहुत फील हो रही है कि वो टाइम पे कोई ट्रेनिंग नहीं थी। इसलिए जब मैं आज देख रही हूँ कि बहुत सारे लोग ट्रेनिंग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और सीखने की इच्छा रखते हैं, तो मेरा भी मन करता है कि मैं आप लोगों को सिखाऊं। जितना सिखा सकती हूँ सिखाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। आप डिमांड करते जाइए, मैं वीडियोस बनाते जाऊंगी। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का टॉपिक है ब्रेकआउट्स। ब्रेकआउट्स हम डिफरेंट वैरायटीज़ के देखते हैं, intraday में भी देखते हैं, डेली में भी देखते हैं, ईयरली में भी देखते हैं। जो सबसे कॉमन breakout जो सबके समझ में आता है वो है 52 वीक हाई का breakout या ऑल टाइम हाई का breakout. और कुछ ब्रेकआउट्स होते हैं जैसे प्रीवियस डे के हाई का breakout, ट्रेंड लाइन का breakout, intraday ट्रेडर्स जो आज का intraday हाई का breakout या लो का ब्रेकडाउन फॉर intraday, उनको यूज करके भी trade लेते हैं। मैं इसे अपने तरीके से जो मैं यूज करती हूँ और इसका बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी कि मैं ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट्स जो कि हॉरिजॉन्टल या स्लांटिंग ट्रेंड लाइंस होगी उसका यूज करूँगी। तो जैसे प्राइस ऐसे जाके एक breakout दे रहा है, ये हमारा ट्रेंड लाइन breakout है। तो फ्रेंड्स, अब ये जो breakout है पहले कम होता था, आजकल थोड़ा ज़्यादा होने लग गया कि ये फेक breakout होने लग गया। तो इसके साथ में हम वॉल्यूम्स ऐड कर देते हैं यहाँ पर। और वॉल्यूम्स जो है, पहले क्या होता था कि breakout पे वॉल्यूम आता था। जी हाँ, पहले वॉल्यूम्स के साथ breakout आता था, ऐसा हम कहते थे। लेकिन अब मैं आपको दिखाऊंगी कि वॉल्यूम के पहले भी कुछ कैंडल्स ऐसी बनती है जिसमें volume already built up start हो जाता है और वो ऑलमोस्ट ओपन और लो के पास में रहती है। तो वो एक इंडिकेशन करके जाती है कि इसमें से कुछ परचेजिंग हम एक स्मॉल क्वांटिटी आज कर सकते हैं, बाकी का अगर कंटिन्यू रहा तो कल करेंगे या नेक्स्ट डे करेंगे। और नेक्स्ट डे वो जनरली गैप अप ओपन होते हैं और उसके बाद वो भाग जाते हैं, उसका वॉल्यूम बड़ा रहेगा, आपका ज़्यादा बड़ा वॉल्यूम रहेगा। जब ये दो trade में आपको अप्रोक्सीमेटली 8 टू 10% मिल जाता है, yes I am not wrong, yes possibility है, 5 भी मिल सकता है, 5 8 10 जो भी मिल जाए, उसके बाद प्राइस जो है वो कुछ साइडवेज जैसा हो जाता है, फिर वापस वो breakout करता है। तो इस तरीके के ब्रेकआउट्स जो है ना वो फाइंड आउट करना इजी है। उसके बाद एक मार्केट नया रेंज में चला गया, बहुत दूर से कहीं एक breakout यहाँ आ गया। यहाँ पे आके मुझे बड़ा वॉल्यूम मिलता है, मतलब टॉप में बड़ा volume breakout के साथ भी अगर होता है तो केयरफुल रहना पड़ेगा, it can be a trap. तो हर breakout ट्रेडेबल होगा या नहीं होगा, लेट्स सी ऑन चार्ट्स। इसमें मैं थोड़ा सा इन डेप्थ जाऊंगी तो शायद ये वीडियो आपको एक बार नहीं दो चार पांच बार देखना पड़ेगा। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। ये मेरा ये जो है वन डी, वन डी का मतलब डेली, तो डेली में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया और हम क्या देख रहे हैं, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन। अब आप सोचोगे मैंने यहाँ से क्यों नहीं लिया, मार्केट ने नया लो बनाया, फिर यहाँ से आके उसने करीब करीब हायर बना के फिर लो बना के ये लिया। तो मेरा सबसे पहला रहेगा ये वाला, तो मैं ये हॉरिजॉन्टल लाइन बनाऊंगी। अब ये हॉरिजॉन्टल लाइन बनाने के बाद क्या हो रहा है, जो मैंने कहा था ना कि पहले ही breakout के पास में आपको बड़ी वॉल्यूम का कैंडल मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैंने अभी आपको समझाया था कि पहले ऐसा होता था कि breakout के साथ वॉल्यूम आती थी, अब breakout के पास में ये वॉल्यूम मिला। अच्छा, कंपैरेटिवली हम करना चाहें तो अगर ये देखें तो ये देखिए, ये सब वॉल्यूम से ये कंटिन्यू वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है, right, with the same candle. और साथ में क्या देखने मिल रहा है, ये हुआ, इसके बाद open and low near by है, इसके बाद वाला भी open and low near by है, पांच रुपए का फर्क है। यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम पैसा टू पैसा सेम है। तो ये तीन को अगर मैं देखूं तो वॉल्यूम्स जो है यहाँ पर आपको कम दिखेंगे, लेकिन यहाँ स्टार्ट में ही अच्छे दिख गए। तो थोड़ा सा क्या होता है कि मार्केट जैसे जैसे मैच्योर होते जा रहा है, when I से मैच्योर का मतलब पहले बहुत कम पब्लिक थी मार्केट में जो टेक्निकल्स जानती थी, ऑप्शंस जानती थी, और अब देखा जाए तो करीब करीब हर एक को टेक्निकल्स का कुछ ना कुछ ज्ञान हो गया विथ वॉल्यूम एंड ब्रेकआउट्स। और इसीलिए मैंने इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई और एडवांस भी बनाया है, क्योंकि मुझे यहाँ पर से वॉल्यूम भी मिल रहा है और उसके बाद breakout आया। यहाँ ये मेरा स्टॉप लॉस रहेगा, ये जो लास्ट कैंडल है जहां पर breakout हुआ है वो वाले कैंडल का लो, उसके नीचे का मेरा क्लोज, अगर कोई कैंडल उसके नीचे बंद होती है तो वो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। यहाँ पे इसका लो तोड़ा होगा लेकिन स्टॉप लॉस नहीं दिया, क्लोज नहीं दिया, तो स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। उसके बाद ये ऊपर चलते गया। अभी ये देखेंगे अगर हम तो ये कैंडल अगेन ओपन और लो पास में है, राइट। चलिए अभी इसमें हम एक और चीज देखते हैं साथ में। मैंने इसके साथ स्ट्रेट लाइन लिया, क्या हुआ? अगेन ओपन एंड लो पास में और वॉल्यूम इसमें इंक्रीज हुआ है, राइट।
अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो I am sure आप मार्केट्स में सक्सेसफुली trade करना चाहते हो। अलग-अलग टाइप के कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही पैटर्न्स आपको सही एंट्री और एग्जिट लेने में हेल्प करेंगे। Jyoti Budhia मैम ने upsurge डॉट क्लब के technical analysis कोर्स में chart patterns, indicators, trend lines और स्टॉक सिलेक्शन जैसे कई important topics in detail cover किए हैं। According to our 10,000 plus learners, ये आपके trading जर्नी को फास्ट ट्रैक करने में काफी हेल्पफुल हो सकता है। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और technical analysis सीखिए। Now let's get back to the video.
See it, volume इसमें इंक्रीज हुआ है, राइट। फिर आया breakout कैंडल। दो दिन में कितना परसेंट बढ़ा है? 1.85, मतलब करीब करीब 7% तो बढ़ गया। उसके बाद साइडवेज, राइट। फिर आपको वापस वॉल्यूम वाला कैंडल मिलता है। यहाँ अब मुझे क्या प्रीवियस हाई के पास कुछ मिल रहा है? नहीं ना, तो मुझे क्या करना चाहिए? अगर ये है तो प्रॉफिट बुक करना चाहिए। आर एस आई 70 के ऊपर है और 80 पहुंच चुका है, वॉल्यूम टॉप में दिया है। वॉल्यूम्स या तो टॉप में बहुत ज़्यादा बनते हैं या बॉटम में बहुत ज़्यादा बनते हैं फॉल के टाइम पे। ध्यान रखिएगा, ये टाइम प्रॉफिट्स बुक करने का है। मैं कभी भी ये नहीं कहूँगी कि आप कंप्लीटली एग्जिट कर लो, रिवर्स कर लो। मैं तो ये कहूँगी कि प्रॉफिट्स बुक करिए और फ्री का शेयर्स घर में रखिए। एक रिटेलर के हिसाब से चाहे दो ही शेयर फ्री हो, और जिन्होंने बड़ा trade किया है तो उनके पास बड़ी क्वांटिटी के शेयर फ्री के होंगे। और जो फ्री के शेयर्स हैं, कंपनी अगर ब्लू चिप है, फंडामेंटली साउंड है, तो फ्री के शेयर्स रखने में क्या प्रॉब्लम है? पोर्टफोलियो हमेशा ग्रीन रहेगा। साइडवेज कहीं पे भी उतना बड़ा वॉल्यूम नहीं दिख रहा, राइट। वापस ये जो पॉइंट है इसी को सपोर्ट बनाया, इसी का हम breakout पकड़ते हैं। तो देखिए ये breakout, ये हाँ ये लाल breakout, और इसमें आपको छोटे से कैंडल में breakout मिला है। It is a bullish doji type. चलिए इसको और कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे। अगेन breakout के पास वॉल्यूम, हमेशा breakout को जहां टच कर रहा है उस लाइन को, वहां पर वॉल्यूम मैंने देखा है। वैसे भी आपको एक चीज बताऊं, हर शेयर की चाल एक जैसी नहीं होती, हर स्क्रिप्ट की रीडिंग एक जैसी नहीं होती। तो थोड़ा सा मेहनत कीजिए और हर एक स्क्रिप्ट को इस तरह से देखिए कि वो कब कब ऐसे क्या-क्या रीडिंग देता है। एक लाइन सुनी होगी ना, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। तो ये शेयर्स का ऐसा बिहेवियर है, हम इस तरह से चल सकते हैं। तो जब हम इनको देखते हैं, फिर देखिए ये breakout, उसके ऊपर क्लोज दिया, फिर ये breakout और ये वॉल्यूम, सबसे बड़ा वॉल्यूम, राइट। यहाँ पे भी देखेंगे सबसे बड़ा वॉल्यूम, यहाँ पे भी देखिए सबसे बड़ा वॉल्यूम। अब यहाँ से जो स्टार्ट हुआ है मतलब 2.4% और 3 यानी कि यहाँ पे हो गया 1.4%, 1% यानी कि 2.4, 3.6 मतलब अप्रॉक्सीमेटली 6% एंड 2.8 हो गया 8%। कितने दिन में? 1 2 3 4, और क्या चाहिए? तो इस तरह से हम breakouts को स्टडी कर सकते हैं। ओके, चलिए एक और दिखाते हैं आपको इसमें। ये वाला हॉरिजॉन्टल लाइन क्या कहते हैं, क्या इसका breakout के पहले वाला कैंडल है, breakout के पहले वाला candle almost open and low near by है, और अगर देखा जाए तो वॉल्यूम ये रहा, कंपैरेटिवली वॉल्यूम हाई है। मैंने कहा ना मार्केट जैसे जैसे मैच्योर होगा, लोगों को टेक्निकल्स की नॉलेज अच्छी अच्छी हो जाएगी, तो मार्केट इतनी इजीली तो पैसा कमाने नहीं देगा। और यहाँ पे जब हमको वॉल्यूम मिलता है तो हम बहुत बार ये सोचते हैं कि शायद हम ट्रैप ना हो जाए, और पॉसिबल है कि हम ट्रैप हो सकते हैं। बट ये चीज में मैंने एक बात और कहा था कि थोड़ी सी क्वांटिटी मैं आज ले लूंगी, balance quantity next day. Open और लो ऑलमोस्ट पास में है और breakout के ऊपर खुला है, बाय कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। और फिर ये दो दिन में इसका मूवमेंट देखिए, 3%, 5% अप्रोक्सीमेटली 8-9% तो हो ही गया दो दिन में। ये टेक्निक जितनी सिंपल दिखती है उतनी सिंपल है नहीं, क्योंकि ये कहना कि भाई 3.5 के बाद तो कोई भी दिखा सकता है, इट्स राइट, क्योंकि वो दिखती है क्लियरली। बट मैंने ये चीज़ों पे काम किया है और फिर भी मैं कहती हूँ कि 100% का स्ट्राइक रेट नहीं है, 60% का स्ट्राइक रेट आ जाए तो we should be very very happy. बाकी के लिए स्टॉप लॉस है। अब सेम चीज़ यहाँ पे देखते हैं, right, again a previous candle giving you big volume which is near the support, which is again this candle giving you volumes and ready for a breakout. उसके बाद वाला वॉल्यूम के साथ में जब बड़ा मूवमेंट दे दे और दो दिन के अंदर मूवमेंट चार चार आठ नौ परसेंट आ जाए, प्रॉफिट बुक करिए, होल्ड करिए। प्रॉफिट बुक करने का रीजन ये है कि अगर टर्न ले लिया तो हाथ से चला जाएगा। पार्ट प्रॉफिट्स बुक करने का रीजन ये है कि नीचे अगर बाद में स्टॉप लॉस हिट होता है तो भी कोई हमें बड़ा लॉस नहीं होता है, मार्केट ऊपर जाता है तो हम उसका बेनिफिट ले सकते हैं। और प्रॉफिट बुक करते जाइए और फ्री के शेयर्स घर में रखते जाइए। अभी यहाँ पे थोड़ा सा वॉल्यूम हो रहा है, लेकिन कल को अगर किसी भी कैंडल ने ये न्यू हाई पे विदाउट अ breakout, अगर ऑल टाइम हाई और न्यू हाई पे इससे ज़्यादा वॉल्यूम बना दिया या इतना बड़ा वॉल्यूम बना दिया, I will book almost 80% of the stock which I am holding, because वहां से मैं करेक्शन एक्सपेक्ट कर सकती हूँ। टॉप में जनरली वॉल्यूम होता है जहां पे ऑल टाइम हाई हो जाए और ऑल टाइम हाई एक बार में नहीं चलता जाए वहां पे। चलिए अब आपको मैं और एक अच्छी चीज दिखाती हूँ। गोल्ड, गोल्ड में ये breakout की तैयारी में है, राइट? और ये देखिए breakout के पहले ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का फर्क है, ओपन लो और वॉल्यूम देखिए आप गोल्ड और आरएसआई अबव 70 क्लोज। क्या ऐसे में गोल्ड लेके जाना चाहिए? मैं लेके जाऊंगी विथ अ स्टॉप लॉस। और स्टॉप लॉस क्या होगा? इसी कैंडल के लो के नीचे क्लोज देगा तो मैं एग्जिट कर जाऊंगी। और अगर वॉलेटाइल है तो एक घंटा तक टिका रहा वहां पे या आधा घंटा तक भी टिका रहा, बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, आधा घंटे तक भी टिका रहा, और इसमें मेरा स्टॉप लॉस क्या रहेगा? ये कैंडल का लो, इसके लो के नीचे बंद चाहिए। वॉलेटाइल स्क्रिप्ट है तो एक घंटा वेट कर लेंगे। और भी वॉलेटाइल है तो फिर ये जो इसके प्रीवियस वाला कैंडल रहेगा इसके लो के नीचे हिट एंड गो, मतलब वो तो मेरा कंफर्म स्टॉप लॉस रहेगा, वहां पे मैं रुक नहीं सकती। हाँ तो चलिए अब इसको आगे बढ़ाते हैं। Second day again open and low near by with 75 points difference, volume भी अच्छा है, उसके बाद भी यस आरएसआई अबाउट 70। कितना मूवमेंट आ गया? डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट थ्री नाइन, करीब करीब तीन साढ़े तीन परसेंट। गोल्ड में दो परसेंट अगर दो दिन में भी मिल जाए तो बहुत बड़ी बात होती है। यहाँ पे वॉल्यूम फिर red colour, RSI open high, profit booking बनती है, राइट? मुझे नहीं मालूम कि अब ये 75 गया था या नहीं, मैं आपको रियल trade बता रही हूँ। Profit book, stop loss trail कर लो, वही रखो, बिकॉज आपने पार्ट प्रॉफिट बुक कर लिया तो वो भी रख सकते हैं। क्या कहते हैं, मजा आ रहा है? एंड सी गोल्ड का ये मूवमेंट ऐसा बहुत रेयर देखने मिलता है, लेकिन जब ऐसा मिलता है तो क्या छोड़ना चाहिए? बिल्कुल नहीं। अब आते हैं इसी तरह के कुछ breakouts for multi year breakout type of stocks. ये स्टॉक है रेलटेल, फर्स्ट मार्च या मार्च मंथ 2021। जो हम मल्टी ईयर देखते हैं minimum 2 years, okay, again horizontal straight line, ये रहा breakout के पहले का trade, राइट? और मंथली में ये रहा breakout के पहले वाला कैंडल, आरएसआई हटा दिया, मंथली के पहले breakout candle and see the volume.
क्या कहते हैं? आप इसी के ऊपर लाइन भी बना सकते हैं जिससे आपको पता चले कि वॉल्यूम ऑलमोस्ट breakout हो गया है, राइट? और उसके बाद एक ही महीने में 27%, दूसरा महीना भी है, फिर साइडवेज हो गया, उसके बाद तो इसने रुकने का नाम ही नहीं लिया। लेकिन हम breakout जो है, breakout ट्रेड्स में फेक breakout से बचने के लिए क्या हम इस नए तरीके से स्टडी कर सकते हैं? ट्राई कीजिए। अगेन स्ट्राइक रेट 60%, कुछ स्टॉक्स में ये काम नहीं करेगा तो जबरदस्ती काम मत करवाइए उससे, उस स्टॉक को इग्नोर कर दीजिए। लेकिन जिस स्टॉक में इस टाइप की रीडिंग आती है उसको तो यूज कीजिए। जब भी वो breakout आए तो जब हम ऐसे 20-25 स्टॉक्स, 30 स्टॉक्स, 50 स्टॉक्स ढूंढ लेकर तैयार कर लेते हैं तो हर महीने क्या एक या दो स्टॉक भी हमें नहीं मिलेंगे जो हमें breakout देते होंगे, राइट? अगर एज अ रिटेल पार्टिसिपेंट मुझे ऐसे 3 trade मिल गए जिसमें से एक का स्टॉप लॉस भी हिट हो गया, एक नॉमिनल प्रॉफिट में ही चला गया और एक अच्छा वाला ऐसा trade मिल गया, तो I am happy. My maximum videos और you can say all videos are generally for retail traders. क्यों कि H N Is, super H N Is, experts, इनके पास तो बहुत सारे सोर्स हैं सीखने के, समझने के, लेकिन रिटेल ट्रेडर्स या नोविस जैसे जो कि नए नए मार्केट में आए हैं या जो ट्रेनिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए ये मेरी एक छोटी सी कोशिश। मुझे बताइए, टॉपिक्स आप दीजिए, सिखाने का काम मेरा। तो कमेंट बॉक्स में आपके टॉपिक्स का इंतज़ार है। Thank you.